हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे। बहुत स्वागत है आप सबके इस बेहद खास कार्यक्रम ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ ये है आपका AstroFriend Santosh Santoshi. चंडीगढ़ से अब तो हम मूव हो चुके हैं, आज आप हमसे गाजियाबाद मिल सकते हैं कार्यालय में। और 18 तारीख को 108 कुंवारी कन्याओं से हम मात्र ग्यारह सौ रुपये में मुलाकात करेंगे, उनकी कुंडली का विश्लेषण करेंगे। तो अगर आप अविवाहित हैं, शादी नहीं हुई है, तो आप हमसे मात्र ग्यारह सौ रुपये में मिल सकती हैं। उसके लिए आपको पाँच सौ रुपया दे करके रजिस्ट्रेशन कराना होगा। रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया चल रही है, आप जो नंबर्स चल रहे हैं उन नंबर्स पे कॉल करके रजिस्ट्रेशन करा सकती हैं और गाज़ियाबाद कार्यालय में मिल सकती हैं। आज का विषय हम बताएंगे कि कैसे एक खास देवी आपके लिए अचानक धन लाभ का कारण बन सकती है। अच्छा सा विषय है, प्यारा सा विषय। अगर पैसे की चिंता है तो आप इस विषय के साथ जुड़ सकते हैं और इस विषय का आनंद उठा सकते हैं। ग्रहों की बात कर लेते हैं, पहले पंचांग बताते हैं। आश्विन माह शुक्ल पक्ष षष्ठी, षष्ठी वैसे कल थी लेकिन आज सुबह आठ बजकर चार मिनट तक षष्ठी रहेगी, तो आज भी षष्ठी का पूजन किया जा सकता है। इसके बाद सप्तमी, चंद्रमा धनु राशि में, नक्षत्र आज का मूल रहेगा और योग रहेगा शोभन। तदनुसार दिनांक 15 अक्टूबर दिन सोमवार, सोमवार के दिन राहु काल का समय सुबह सात बजकर तीस मिनट से नौ बजे तक। इसमें कोई भी नया और शुभ काम नहीं करना चाहिए। और गुलिक काल का समय रहेगा दोपहर एक बजकर तीस मिनट से तीन बजे तक। इसमें कोई भी नया और शुभ काम का आरंभ किया जा सकता है, काम बन जाते हैं। आइए चलिए अब ग्रहों की तरफ चलते हैं। और सूर्य कन्या राशि में, बुध शुक्र धनु राशि में, बृहस्पति वृश्चिक में, शनि चंद्रमा धनु में और मंगल केतु मकर राशि में रहेंगे। राहु कर्क राशि में रहेगा। मूल नक्षत्र के तृतीय चरण में होने के कारण आज केतु की महादशा में सूर्योदय हो रहा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के दमदमाते चमचमाते सप्ताह के पहले दिन के महाशुभ राशिफल में। सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि के ऊपर आज प्रभाव सूर्य का बहुत स्ट्रांग दिखेगा। कार्य क्षेत्र में आपका दबदबा रहेगा। बॉस के साथ तालमेल बहुत अच्छा बिठाएंगे। आज शादी ब्याह का मसला हल हो सकता है। स्वास्थ्य में विशेष लाभ होगा। मांगलिक कार्यों में कहीं व्यस्त हो सकते हैं। अचानक कुछ अप्रिय समाचार शाम चार बजे के बाद प्राप्त हो सकता है। क्या विशेष करना चाहिए? आज स्वयं अकेले से निर्णय ना लीजिएगा। क्या नहीं करना चाहिए? आज दोपहिया वाहन चलाते समय लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए। बादामी रंग शुभ है, छियासठ प्रतिशत का भाग्य है। वृषभ राशि, किसी पुरानी समस्या से आज कोई मित्र आपको बाहर निकालेगा। शिक्षा के क्षेत्र में आपका प्रभाव आज चमचमा करके सामने आएगा। अगर आप वृषभ राशि के हैं तो आज नई नौकरी के प्रयास को सफल होता हुआ देखेंगे। आज आपके मन में प्रसन्नता का वातावरण रहेगा। यात्रा से आज विशेष लाभ होगा। क्या आज करना चाहिए वृषभ वालों को? आज नए मौके तलाशने चाहिए। क्या नहीं करना है आज? आज अपने मन की बात साझा नहीं करनी है। वृषभ के लिए शुभ रंग ब्राउन, भाग्य प्रतिशत पचास। मिथुन राशि, घर में मांगलिक कार्य संपन्न हो सकता है। रुके काम आज चल सकते हैं। शादी ब्याह का मसला आज हल हो सकता है। आज माता के स्वास्थ्य की चिंता परेशान कर सकती है। हो सकता है कि आज आपके अंदर एक अलग तरह की ऊर्जा जागृत हो जाए।
अगर ऐसा होता है तो आज बड़े काम आपके बन सकते हैं। कहीं बिजनेस में निवेश वगैरह के लिए भी आज का दिन बिल्कुल अनुकूल है। क्या करना चाहिए आपको? आपको आज दोस्त पे भरोसा करना चाहिए। क्या नहीं करना है? उधार का पैसा नहीं देना है। सफेद रंग शुभ, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य है। कर्क राशि, आज प्रेम संबंधों में खटास पड़ सकता है। आज कुछ अनहोनी हो सकती है। आज आपकी कोई गुप्त रहस्यात्मक बात पता चल सकती है। आज कर्क राशि वालों को बहुत सावधानी के साथ अपने फैसले सामने वाले को बताने होंगे। आज आपको गलत समझा जा सकता है। अगर आपकी राशि कर्क है तो आज राजनीति में आपका नाम अच्छा चलेगा। कोई प्रशासन से काम निकलवाना था तो निकलवा सकते हैं। कर्क राशि वालों के लिए बेहद अलग तरह का प्रभाव दिखाई देने जा रहा है। क्या विशेष करना चाहिए? स्थिरता से सोचना चाहिए। आज जल्दीबाजी नहीं करना है। नीला रंग शुभ, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य है। सिंह राशि, बाहर घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। प्रसिद्धि की स्थिति आज बनी रहेगी। अगर आपकी राशि सिंह है तो निश्चित रूप से आप बहुत अलग तरह के प्रभाव को जिएंगे। आज सिंह राशि वालों के लिए भगवान के प्रति आस्था का एक विशेष आनंद आएगा। अगर आपने पहले से सोचा था कि कुछ आज बड़े फैसले लिए जा सकते हैं तो आप ले सकते हैं। क्या करना चाहिए आपको आज? आज भोजन करके घर से प्रस्थान करना चाहिए। क्या नहीं करना है? आज बड़बोलापन नहीं दिखाना है। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत 68, दैट इज अड़सठ। कन्या राशि, शिक्षा क्षेत्र में आज आपके फैसले बहुत अच्छे साबित होंगे। आज टीचर मैम बहुत खुश होंगी। आज कन्या राशि वालों के लिए राजनीतिक उज्ज्वलता भी दिखाई दे रही है। आज सरकारी नौकरी का अपॉइंटमेंट लेटर मिल सकता है। आज कन्या राशि वालों को अपने पिता से कुछ शाबाशी भी मिल जाएगी। अवार्डेड हो सकते हैं आज। कन्या राशि अगर आपकी है तो कला क्षेत्र में भी आज आपका दबदबा रहेगा। आज आपका प्रभाव बहुत अच्छा और पॉजिटिव दिखाई देगा। क्या करना चाहिए? फैसले ले लीजिएगा आज। क्या नहीं करना है? हर किसी पे आज भरोसा नहीं करना है। काला रंग शुभ है, साठ प्रतिशत का भाग्य। तुला राशि, मित्रों का साथ आज बना रहेगा।
नए काम आज हाथ में आएंगे। व्यापारिक फैसले सही समय पर लिए जा सकेंगे। आज तुला वालों के लिए द्वितीय भाव में बुध शुक्र की उपस्थिति के कारण कुटुंब में किसी नए मेहमान का आगमन हो सकता है। आपका वर्चस्व आज दिखाई देगा, आपका प्रभाव आज दिखाई देगा। आज तुला वालों के लिए क्या विशेष करना चाहिए? आज दोस्त का दुख दूर करना चाहिए। आज क्या नहीं करना है तुला वालों को? बहुत मायूस नहीं होना है। बैगनी रंग शुभ है, 67% का भाग्य साथ देगा। वृश्चिक राशि, क्रोध आज बिल्कुल ना करिएगा। दोस्ती में आज भरोसा किया जा सकता है। आज आपका प्रभाव सामने वाले को खुश कर जाएगा। आज प्रसन्न रहेंगे आप। बड़े पुराने किसी समस्या से आज आप बाहर निकलेंगे। अगर आपकी राशि वृश्चिक है तो कहीं आनंद ही आनंद के लिए आज जा सकते हैं। आज कोई नया जीवन में भी प्रवेश कर सकता है। वृश्चिक वालों के लिए आज के दिन को पूरी तरह से कैश करने के लिए लेकर आगे बढ़ेंगे। क्या आज करना चाहिए? बॉस की बात माननी चाहिए। क्या नहीं करना है? आज पत्नी के साथ उलझना नहीं है। लाल रंग शुभ, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य है। धनु राशि, चंद्रमा और शनि की उपस्थिति एक साथ आपको आज कुछ मानसिक अंतर्द्वंद दे सकती है। परिवार में कुछ खींचे खींचे से रहेंगे। आज किसी से कोई आज आपका विश्वास तोड़ सकता है। आज ब्रेकअप हो सकता है। आज धनु राशि वालों के लिए अकस्मात कोई अप्रिय समाचार परेशान कर सकती है। थोड़ा सा निगेटिव दिन दिखाई दे रहा है। क्या करना चाहिए? देवी उपासना करनी चाहिए। क्या नहीं करना है? आज खुद को असहाय नहीं समझना है। सफेद रंग शुभ, पचपन प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, आज मकर राशि वालों का प्रभाव दूसरों के सर पे चढ़ के बोलेगा। आपसे आज लोग उलझना चाहेंगे। रुपए पैसे के लेन देन को लेकर के आज मकर वालों को दिक्कत हो सकती है। आज नई नौकरी के प्रयास के लिए रुक जाइएगा। जो पहले से चल रहा है उसको संभालने का प्रयास करिएगा। वाहन खरीद सकते हैं। संपत्ति विवाद के लिए मीटिंग कर सकते हैं आज। आज पति पत्नी आपस में स्वयं को सुलझाने की कोशिश करें। संतान पक्ष आज आपका थोड़ा सा पीड़ित हो सकता है। क्या विशेष करना चाहिए? आज जमीन लिया जा सकता है। क्या नहीं करना है? स्वास्थ्य से कोई कंप्रोमाइज नहीं करना है। ग्रे कलर शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य है। कुंभ राशि, आज धन को लेकर के आप जूझते नजर आएंगे। सोचा था नहीं हुआ, चाहा था नहीं मिला, तो ये उलझन आज आपको परेशान करेगी। सप्ताह का आरंभ थोड़ा सा संतान पक्ष को लेकर के चिंतित करेगा। बच्चा कहीं बाहर पढ़ने गया है, बिटिया कहीं बाहर पढ़ने गई है, आपकी राशि कुंभ है, तो आज थोड़ी सी चिंता हो सकती है बच्चों को लेकर। अपने स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दीजिए। प्राइवेट सेक्टर में नौकरी पर परिवर्तनशीलता दिखाई दे रहा है। दोपहर तीन बजे के बाद थोड़े से अलसाए अलसाए से रहेंगे। अगर आपकी राशि कुंभ है तो राजनीति में आज दबदबा कायम रहेगा। आज किसी से उधार अगर आपने लिया होगा तो उसको वापस कर सकते हैं। अगर आपके मित्र की राशि कुंभ है तो पहुंच जाइए पैसा लेने, आज वापस मिल जाएगा। कुंभ राशि वालों को क्या विशेष करना चाहिए? आज दूसरों का भी सुनना चाहिए। क्या नहीं करना है अगर कुंभ राशि है? जल्दीबाजी में किसी को दे मत दीजिएगा पैसा। काला रंग शुभ, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य है। अंतिम राशि मीन। राजनीति में आज उज्ज्वलता रहेगी। अगर आप बैंकिंग सेक्टर से हैं तो विशेष लाभ मिलेगा। अकाउंट्स वालों को आज विशेष लाभ मिलने जा रहा है। मकान बनवा सकते हैं, पिता से विवाद खत्म कर सकते हैं, प्रशासन में अपनी पकड़ मजबूत कर सकते हैं। लोग आपकी सुनेंगे, लोगों के साथ आपका तालमेल अच्छा बैठेगा। क्या विशेष करना चाहिए मीन राशि वालों को? अगर आज आप मीन राशि के हैं तो आज अपने हाथ से किसी को खाना खिला दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज किसी पर ऊंची आवाज में किसी से बात नहीं करनी है। गुलाबी रंग शुभ, छाछठ प्रतिशत का भाग्य है। नेक्स्ट, आज का दिव्य भाग्याक्षर आइए जानते हैं।
मेष न अक्षर, वृषभ या, मिथुन झा अक्षर, कर्क भा, सिंह छोटा ऊ अक्षर, कन्या छा, तुला हा अक्षर, वृश्चिक खा, धनु वा अक्षर, मकर झा, कुंभ था अक्षर और मीन एड़ी वाला ए। ये आपके अपने खास शुभ भाग्याक्षर जो 24 घंटे के लिए एक सादे चौकोर कागज पर लाल रंग की इंक से लिखना है और पास में रख लेना है। आज की सक्सेस की उल्टे पांव की छोटी अंगुली में एक दूर्वा दूब घास, पार्क वाली घास का टुकड़ा स्पर्श करके फेंकिए और फिर अपने काम के लिए प्रस्थान करिए। आहा हा, आनंद। दुकान है चलने लगेगा, मकान है शांति आ जाएगी। क्या चाहिए? शांति मिल जाए, काम आने लग जाए तो बस कुछ सब कुछ अच्छा है। आइए जान लेते हैं आज का दिव्य ब्रह्मास्त्र कि कैसे हम धन प्राप्त कर सकते हैं, वो भी अचानक। कुंडली में आपके योग की स्थिति क्या है, आइए जानते हैं आज का दिव्य ब्रह्मास्त्र। सात छोटी इलायची लेना है, तीन दाना केसर का लेना है, वही सैफरॉन जो रेशे जैसा होता है। इसे सामने किसी कटोरी में रख लें, मिश्री मिला दें और अनामिका अंगुली से तीन बार चलाना है, थ्री टाइम्स। फिर ले जाकर किसी तुलसी के नीचे रख देना है और कटोरी वापस लाना है। इसे कभी भी रात में कर लीजिएगा, कटोरी छोड़ना नहीं है। कुछ कुछ लोग कटोरी छोड़ने लग जाते हैं। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। तो 108 लड़कियां, अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है तो जल्दी करा लीजिएगा। 18 तारीख महानवमी के दिन दोपहर का भोजन प्रसाद और मात्र ग्यारह सौ रुपये में अपने आने वाले कल की संपूर्ण जानकारी एक साथ। आइए स्वागत करेंगे। नमस्कार, शुभ दिन। आए दिन झगड़ा, आए दिन लड़ाई, हर एक पति पत्नी के जीवन में क्या यही एक सच्चाई है? जब देखो तब बेडरूम में गए नहीं कि फाइट शुरू, कभी सास की वजह से, कभी ननद की वजह से, तो कभी पापा की वजह से, कभी मम्मा की वजह से। क्या कारण है? अगर इस प्रकार की झंझावात से, तूफान से आप हर रोज दो दो करते हैं, देखिए कैसे लड़ रहे हैं।
ये क्या है? 19 नवंबर दिन सोमवार, तुलसी विवाह का दिन। एक ऐसा दिव्य यज्ञ करवाने जा रहा हूं जहां पर प्रकृति की इस प्रकार की नकारात्मक शक्तियों को भी परास्त करने का एक उद्यम करेंगे हम और आप मिलकर के। अगर इस प्रकार की दिक्कत आपके या आपके किसी भी रिलेटिव के जीवन में है तो बिना विलंब किए तत्काल कॉल करिए। नंबर्स याद है? बता दें? चलिए, बताना क्या है, नीचे लिखा है, पढ़ लीजिएगा। इन नंबर्स पे कॉल करके रजिस्ट्रेशन करवाइए और 19 नवंबर को बाल बच्चों सहित आइए, पति पत्नी आए और इस यज्ञ का हिस्सा बन करके अपने दाम्पत्य जीवन को सफल और सुखद बनाएं। धन्यवाद, नमस्कार।
जय श्री राधे। AstroFriend Santosh Santoshi ji के द्वारा जन कल्याण और प्राणियों के खुशहाल जीवन के लिए एक महायज्ञ का आयोजन किया जा रहा है। इस महायज्ञ में हर एक हवन कुंड पर एक ब्राह्मण द्वारा आपकी कुंडली के ग्रहों के अनुसार मंत्र जाप और आहुति की व्यवस्था होगी। हमारा उद्देश्य जन कल्याण के साथ साथ राष्ट्र निर्माण और कल्याण भी है, जिसके लिए अलग से कुंड और ब्राह्मण निर्धारित किए जाएंगे जो संतोषी जी के मार्गदर्शन में मंत्र जाप करेंगे। इस आयोजन का हिस्सा बनने के लिए आप हमारे दिए गए नंबर्स पर कॉल और व्हाट्सएप के द्वारा पूरी जानकारी ले सकते हैं और अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। हमारे नंबर्स हैं nine five six zero four four seven zero zero zero, nine nine one zero two nine one eight five zero, nine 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 zero two four zero nine nine. Delhi और एनसीआर में रहने वालों के लिए खुशखबरी, आप अपना रजिस्ट्रेशन हमारे कार्यालय पर आकर भी करा सकते हैं। हमारा पता है B thirty five G M one, Shalimar garden extension two, Sahibabad, Ghaziabad, Uttar Pradesh. यज्ञ के लिए रजिस्ट्रेशन पहले आओ पहले पाओ के आधार पर होगा।
हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।